नमस्कार दोस्तों, कसे आहात तुम्ही? सर्व काही छान चालले आहे ना? basic marathi के आज के इस नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। देखिए, आज हम इस वीडियो में सीखेंगे मराठी भाषा में प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं या मराठी भाषा में सवाल किस तरह से किए जाते हैं। तो देखिए, अगर आप मराठी भाषा सीख रहे होंगे, अगर आप मराठी भाषा सीखना चाहते हैं तो आपके लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है कि मराठी भाषा में किस तरह से प्रश्न किए जाते हैं और उनके जवाब हम किस तरह से दे सकते हैं। ये दोनों बातें हम आज इस वीडियो में सीखेंगे। तो मेरी आपसे विनती है कि ये वीडियो आप आखिरी तक जरूर देखिए, आपको इस वीडियो से ज़रूर कुछ ना कुछ नया और इंटरेस्टिंग सीखने को मिलेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बाजू वाला जो नोटिफिकेशन बेल है उसको भी ऑन कीजिए ताकि आपको मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत मिलती रहे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। चला तर मग सुरू करूयात। देखिए, हमारा पहला प्रश्न है, तुम क्या चाहते हो? अगर आपको ल-, किसी लड़के को पूछना है तो आप कैसे पूछेंगे? तुम क्या चाहते हो? अगर आपको लड़की को पूछना है तो आप कैसे पूछेंगे? तुम क्या चाहती हो? तो यही प्रश्न आप मराठी में कै-, किस तरह से पूछेंगे? तो आप पूछेंगे तुला काय पाहिजे। मराठी में कैसे पूछेंगे? तुला काय पाहिजे। चाहते हो मतलब पाहिजे, ठीक है, क्या मतलब काय। तो देखिए, आज हम इस वीडियो में क्या के बारे में जो सवाल किए जाते हैं, क्या का उपयोग करके जो हम सवाल करते हैं वो सभी सवाल हम जानेंगे। क्या को कहते हैं काय इन मराठी। मराठी में क्या को हम काय बोलते, काय, ठीक है, काय। तो देखिए, अगर आपको पूछना है तुम क्या चाहते हो या तुम क्या चाहती हो तो मराठी में कैसे पूछेंगे? तुला काय पाहिजे। तुला काय पाहिजे। तुला काय पाहिजे। तो हम क्या जवाब देंगे? मुझे एक ग्लास पानी चाहिए। मुझे एक ग्लास पानी चाहिए। मला एक ग्लास पानी पाहिजे। पानी को मराठी में पानी ही कहते हैं, तो आप कहेंगे मला एक ग्लास पानी पाहिजे। ग्लास को पेला भी कह सकते हैं मराठी में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, तुम क्या पढ़ रहे हो या तुम क्या पढ़ रही हो? मतलब तू काय वाचत आहेस। तू काय वाचत आहेस। पढ़ रही हो मतलब वाचणे। मराठी पढ़ रही हो या पढ़ रहे हो को क्या बोलेंगे? वाचत आहेस।
तू काय वाचत आहेस? ठीक है, तू काय वाचत आहेस? मैं किताब पढ़ रहा हूँ या मैं किताब पढ़ रही हूँ, मतलब मी पुस्तक वाचत आहे। मराठी में कैसे कहेंगे? मी पुस्तक वाचत आहे। मी पुस्तक वाचत आहे। मी पुस्तक वाचत आहे। अगला देखिए, तुम्हारा नाम क्या है? तुम्हारा नाम क्या है मतलब तुझे नाव काय आहे। मराठी में कैसे कहेंगे? तुझे नाव काय आहे? तुझे नाव काय आहे? तुझे नाव काय आहे? तो हम जवाब देंगे, मेरा नाम राहुल है। मेरा नाम राहुल है। माझे नाव राहुल आहे। माझे नाव राहुल आहे। माझे नाव राहुल आहे। तुम क्या कहना चाहते हो या तुम क्या कहना चाहती हो? तुला काय म्हणायचे आहे? मराठी में कैसे कहेंगे? तुला काय म्हणायचे आहे? तुला काय म्हणायचे आहे? कुछ नहीं, काही नाही। कुछ नहीं मतलब काही नाही, काही नहीं। अगला देखिए, तुम्हारे पिताजी क्या करते हैं? तुझे बाबा काय करतात? तुम्हारे पिताजी क्या करते हैं मतलब तुझे बाबा, पिताजी को हम मराठी में कहते हैं बाबा। ठीक है, बाबा। तुझे बाबा काय करतात? तुझे बाबा काय करतात? तो हम कहेंगे मेरे पिताजी शिक्षक है। मेरे पिताजी शिक्षक है। माझे बाबा शिक्षक आहेत। माझे बाबा शिक्षक आहेत। माझे बाबा शिक्षक आहेत। अगला देखिए, तुम्हारी माँ क्या करती है? तुम्हारी माँ क्या करती है? तुझी आई काय करते? माँ को कहते हैं आई। मराठी में माँ को कहते हैं आई। तुझी आई काय करते? तुझी आई काय करते? तो हम कहेंगे मेरी माँ डॉक्टर है। मेरी माँ डॉक्टर है। माझी आई डॉक्टर आहे। माझी आई, मेरी मतलब माझी, माझी आई डॉक्टर आहे। माझी आई डॉक्टर आहे। तुम आजकल क्या कर रहे हो या तुम आजकल क्या कर रही हो मतलब तू हल्ली, तू हल्ली काय करतोस? अगर लड़का है तो हम कैसे पूछेंगे? तू हल्ली काय करतोस? अगर लड़की को पूछना है तो हम क्या कहेंगे? तू हल्ली काय करतेस? तू हल्ली काय करतेस? तुम आजकल क्या कर रहे हो? तू हल्ली काय करतोस? या तुम आजकल क्या कर रही हो? तू हल्ली काय करतेस? ठीक है। मैं आजकल मराठी सीख रहा हूँ।
मैं आजकल मराठी सीख रहा हूँ या मराठी सीख रही हूँ। तो हम कैसे कहेंगे? मी हल्ली, मी हल्ली मराठी शिकतोय, मी हल्ली मराठी शिकतोय। अगर आप लड़की है तो आप कैसे कहेंगे? मी हल्ली मराठी शिकते, मी हल्ली मराठी शिकते। ठीक है। तुमने आगरा में क्या देखा है? तुमने आगरा में क्या देखा है? तू आग्र्याला काय पाहिलेस? देखा है मतलब पाहिलेस। देखा है को मराठी में क्या कहते हैं? पाहिलेस। तुमने आगरा में क्या देखा है? तू आग्र्याला काय पाहिलेस? तू आग्र्याला काय पाहिलेस? तो हम कहेंगे मैंने ताजमहल देखा, मैंने ताजमहल देखा। मी ताजमहल बघितला किंवा मी ताजमहल पाहिला। ठीक है, मी ताजमहल पाहिला भी आप कह सकते हैं और बघितला भी कह सकते हैं। पाहिला, ओके। मी ताजमहल बघितला और मी ताजमहल पाहिला, ऐसे भी आप कह सकते हैं। अगला देखिए, तुम्हारी हॉबी क्या है? हम कहते हैं ना, तुम्हारी हॉबी क्या है? तुझी हॉबी काय आहे? तुझी हॉबी काय आहे? ठीक है, तुझी हॉबी काय आहे? तो हम कहेंगे मुझे नई भाषा सीखना पसंद है, मुझे नई भाषा सीखना पसंद है। मला नवीन भाषा शिकायला आवडते, मला नवीन भाषा शिकायला आवडते। सीखना पसंद है, सीखना मतलब शिकायला, सीखना को कहते हैं शिकायला। पसंद है मतलब आवडते, पसंद को कहते हैं आवड। मराठी में अगर आपको कोई पसंद है तो हम कैसे कहेंगे? आवडते, आवडते। तो मला नवीन भाषा शिकायला आवडते। तो दोस्तों ये थे कुछ क्या से जुड़े सवाल। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और हेल्पफुल लगती है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिए। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको किस तरह के वीडियो मराठी भाषा पर चाहिए, मैं उस तरह के वीडियो बनाने का प्रयास करूंगा। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कीजिए ताकि आपको मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो तब तक के लिए नए वीडियो में मिलते हैं। धन्यवाद। जय हिंद।